जन्पधापुर के थाना हाफिसपूर कोतवाली शेत्र के अंतरगत बुधवार की सुबहे हुए जबरदस्त सड़क हादसे में कई वहनों की आपस में भड़न्द हो गई सड़क हादसे में एक पुलिस कर्मी समेट कुलतीन लोग घायल हो गए सूचना पर पहुंची पुलिस ने घायलों को सियसी में भड़ती कराया और जान शुरू कर दी है जानकारी के अनुसार मामला हाफिस पुष शेत्र के राश्टी राजमार्ग का है जहां सोना पेट्रोल पंप के पास बुलन शहरोड के उपर से गुजर रहे हाईवे के निकट के हाथसा हुआ दरसल एक गयस का कैपसूल सड़क किनारे खड़ा हुआ था सड़क पर भैंकर कोहरा होने के कारण पीछे से आई मैक्स पिकप के चालक को कैपसूल नजर नहीं आया जिसकी वजह से गाजयाबाद से रामपूर की और जा रहा मैक्स सड़क इनारे खड़े कैपसूल से जाब भीड़ा मैक्स को विपिन पूत्र विनोध निवासी मदुकर रामपूर चला रहा था जिसमें गुलाब उसिंग पूत्र हर्दवारी भी सबार था वही पीछे से आएक ट्रॉक ने भी शतिग्रस्ट पिकप में टकर मार दी और वह पलट गया लगबग पांच वहन इस दोरान आपस में भड़ गया जबकि ट्रॉक सड़क हाथ से में पलट गया सूचना मिलने पर हाईवे चार पर तेनात कॉंस्टेबल राजकुमार और अनुच कुमार मौके पर पहुंचे और शतिग्रस्ट वहनों को साइट कराने लगे तभी कॉंस्टेबल अनुच के पैर पर एक कार चड़ गई जिससे उनके पैर में चोट आई गायल कॉंस्टेबल अनुच मैक्स पीकप का चालक विपिन और गुलाब को पोलिस ने अस्पताल में भरती कराया है जिनका उपचार चल रहा है देखी हापुड से अभिशेक कश्यप की खास रिपोर्ट सब्सक्राइब को हटा रहे थे तो हाइवे फोर की गाली पर तैनार पुलिस कर्मी को पीछे से एक टैंकर ने टकर मारी तो जिससे वह उसके पैर में तुला चोट लगी है उसको भी उप्चा लेदू बेजा गया है जिसकी वैसे पीछे दो एक तो ट्रक भरा हुआ और एक सब्सक्राइब करें कर उसको पलट गया है इसकी वैसे हाइवी पर फ्रोल जाम लगा है जिसको हटवाय जा रहा है और हटवागर्स ट्रेफिक वेस्ताव चारू किया जा रहा है हम आ रहे थे हाराम से कौरे में आ गए यह गैस वाला जो कंटेंड नहीं है पीच में खड़ जाता तरह उन्होंने जासे लगा था वह गाड़ी को खैंच के लेकर गए तब ही मेरी गाड़ी एक तो सायद से निचे आए तो गिर जाती है अंदर हो आप कि अ